दोस्तों जब हमारा मस्तिस्क अच्छे तरीके से काम करता है तो ही हम अच्छा सोच पाते हैं और जीवन में अच्छे अच्छे बदलाव भी ला पाते हैं और जीवन में अगर आपको बड़े फैंसले लेने हैं मुश्किल हालातों से निपटना होता है तो हमें मानसिक मुसीबतों का सामना भी करना पड़ सकता है ऐसे में कई बार होता है कि इंसान मुसीबतों का सामना करते करते अपने मुश्किल हालातों से लड़ते अपने जीवन से हारने लगता है लेकिन वहीं पर जो इंसान मानसिक रूप से मजबूत होते हैं वह इन मुश्किल हालातों स अपने कटिन समय से बाहर जरूर निकलाते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अपने मुश्किल वक्त से बाहर कैसे आएं इसी पर चर्चा करने वाले हैं मैं आठ नियम बताने वाला हूँ जिसे अगर आप जान और समझ लेते हैं तो यकीन मानिये आप अपने मुश्किल हालातों से जरूर बाहर निकलाएंगे और आप मांसिक रूप से एक मजबूत इंसान भी बन जाएंगे तो मित्रो आज की यह वीडियो बहुत ही महत्पूर होने वाली है इसे छोड़ कर कहीं जायेगा नहीं मित्रो एक बार एक बहुत महात्मा आस्रम में अपने सिस्यों को दिमाग के उपर कुछ भाशट दे रहे थे गुरु कह रहे थे कि इंसान के मस्तिस्क के विचार कभी अच्छे होते हैं तो कभी बुरे होते हैं अच्छे विचार जब उसके दिमाग में जन्म लेते हैं तो वह अच्छी और कल्याड़कारी बाते सोचता है लेकिन वहीं पर अगर बुरे और गलत भावनाय जन्म लेती हैं तो उससे उसका पतन होता है तभी उन्हीं में से एक राजवन्त नाम का सिर्ष से खड़ा होता है और गुरु से पूछता है कि गुरुर क्या कुछ ऐसा तरीका आप बता सकते हैं जिससे कि हम अपने मस्तिस्क को मजबूत और ताकतवर बना सकते हैं खुद को मांसिक रूप से मजबूत बना सकें गुरु कहते हैं कि अवस्व में बताऊंगा लेकिन उससे पहले में कुछ बातें मन पर बता रहा हूँ जिसे तुम लोग ध्यान पुर्वक सुनना तब ही जाकर के हम बताएंगे कि मांसिक रूप से मजबूत कैसे बने तब ही तुम सब इस बात को बड़ी ही आसानी से समझ पाओगे गुरु कहते हैं कि जब भी हम कुछ सोचते हैं तो सबसे पहले वह विचार हमारे मस्तिस्क में जन्म लेते हैं और उसी के अन्रूप हमारा पूरा सरीर कार करने लगता है मान लो कि आप कुछ दुख भरी बाते सोचते हैं तो आप बिलकुल सिथिल होते चले जाते हैं आपके सरीर की उर्जा कम होने लगती है लेकिन वही पर अगर आप कुछ उसा भरी बाते सोचते हैं तो आपके सरीर के अंदर असीमित उर्जा बहने लगती है आप वाकई में जोज से भरे दिखाई देने लगते हैं आप यह अन्भव खुद कर पाएंगे कि जब आप खुशी होते हैं तो आपके सरीर के अंदर बहुत उर्जा आ जाती है आपका रोम रोम खिल उठता है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आपने अपने दिमाग में कुछ जोज भरी बाते सोची सरीर तो वही है आपका लेकिन जब आप दुखी होते हैं तो आपका सरीर बिलकुल उर्जाभीन हो जाता है लेकिन जब आपके विचार जोस भरे वाले होते हैं तो आपका सरीर खिल उठता है यानि हमारा सरीर किस तरीके से काम करेगा यह सब हमारे मस्तिस्क में उत्पन हो रहे विचारों पर निर्वर करता है अब तुम सब को मेरी बाते बहुत ही अच्छे तरीके से शमज में आएंगी अब हम बताने जा रहे हैं कि मानसिक रूप से हम मजबूत कैसे बने गुरू कहते हैं कि मैं तुम सब को आठ तरीका बताऊंगा अगर आप उन आठ तरीकों को अपने दिमाग में लाते हैं वैसा ही सोचते हैं तो यकीन मानिए आपका सरीर भी वैसा ही काम करने लगेगा जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि जब आप दुकी होते हैं तो आपका सरीर उर्जवहीन होने लगता है लेकिन जब आप खुस होते हैं आपके दिमाग में अच्छा विचार आया और आप खुस हो गए तो आपके सरीर में अच्छी उर्जा बहने लगती है इसका मतलब यह है कि अगर हम वह आठ तरीका जान लें और वही हम अपने दिमाग में सोचें तो हमारा सरीर भी उर्जा और जोज से भर जाएगा अर्थात हम मानसिक रूप से मजबूत बन जाएंगे और वास्तों में जब आप मानसिक रूप से मजबूत बन जाएंगे तो आप मुश्किल हालातों का सामना बड़ी ही आसानी से कर लेंगे गुरू कहते हैं कि सिच्छों माझशिक रूप से मJBOOT बंने का पहला नियम है जो हो चुका है उसकी परवाह करना छोड़ दो गुरू कहते हैं कि सिच्छों मुझे या बताओ कि सूर किस दिशा में उगता है तो सभी सिस्सों ने एक साथ जवाब दिया कि गुरुजी सूर पूरव दिशा से निकलता है फिर गुरुजी ने कहा कि अगर मैं यह कहूँ कि सूर पस्चिम दिशा से निकले तो क्या वह निकलेगा? सभी सिस्से कहते हैं कि बिल्कुल नहीं गुरुवर सूर तो पूरू दिशा से ही निकलेगा हम उसके स्थान को उसके जगाँ को बदल नहीं सकते हैं फिर गुरु कहते हैं कि मालोब बारिस का मौसम है और अगर मैं यह बूलों की बारिस बंद हो जाए तो क्या हमारे बोलने से बारिस बंद हो जाएगी सिस्स कहते हैं कि नहीं गुर्वर वो तो मौसम में बदलाओ की वज़ा से होगा जब मौसम में बदलाओ होगा तो बारिस बंद हो जाएगी फिर गुरु जी कहते हैं कि अगर मैं तुम लोगों से या कहूँ कि ठंडी के मौसम में गर्मी पढ़ने लगे तो ऐसा होने वाला तो नहीं है सिसे कहते हैं कि गुरूर आप ठीक कह रहे हैं या कभी नहीं हो सकता है कि ठंडी के मौसम में गर्मी पढ़े और गर्मी के मौसम में ठंडी पढ़ने लगे या मौसम तो प्रकित पनिरवर करता है जो कि हमारे बस में नहीं है फिर गुरू कहते हैं कि ठीक उसी प्रकार अगर जो चीज हमारे बस में नहीं होती है या जो बातें घटनाएं बीच चुकी हैं अगर हम उन घटनाओं को लेकर कि बार बार परिशान होते रहेंगे या उसकी बहुत जादा परवाह करेंगे तो क्या हम भूत काल की घटनाओं की और उसका एक मात्र तरीका है कि आप अपने आने वाले समय पर आने वाले भविस पर आने वाले चीजों पर अपना ध्यान केंद्रित करिए गुरू आगे कहते हैं कि मांसिक रूप से मजबूत बनने का दूसरा नियम है ध्यान करने की आदर डालें गुरू कहते हैं कि ग की खोश करने में असमर्त रहे उनके गुरुवों ने उन्हें बहुत सारे कर्मकांड उपाए बताए लेकिन उन कर्मकांड का कोई मतलब नहीं हुआ अंत में जब भगवान गौतम बुद्ध स्वयम ध्यान की अवस्था में बैठे तो धीरे-धीरे ध्यान की गहराईयों में दृफ करके उन्हें वह सारी चीजने पता लगने लगी जिस सीज की वह खोज में निकल पड़े थे ध्यान के जरिये वह अपने सभी विचारों पर विजय पा लिए उन्होंने पापी मार को मस्तिस्क बहुत ही सांत हो जाता है जिसे कि अगर हम किसी वस्त पर या किसी के बारे में या किसी चीज के बारे में जब विचार करते हैं तो हमारा पूरा ध्यान उसी पर केंद्रित रहता है हमारा दिमाग ज़्यादा इधर उधर भागता नहीं है और हम चीजों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ पाते हैं ध्यान ही एक ऐसा तरीका है जो आपको हर तरीके से आपके दिमाग को मजबूत बनाता है बहुत बिच्वबर किसी बात पर ज़्यादा जोर देते हैं तो आध्यान की प्रक्रिया पर ध्यान में कई घंडे तक बैठे रहते हैं जिससे उनका दिमाग बहुत ही सांत रहता है उनका मन बहुत ही सांत रहता है और जिसका मन सांत रहता है वही किसी भी चीज पर अच्छे तरीके से विचार कर सकता है अर्थात वहमन और मस्तिस्क दोनों से मजबूत होता चला जाता है ध्यान करने से आपकी सारी वासनाय आपके नियंतरण में रहेंगी आप अपनी च्छानुसार अपनी वासना को अपने वस्मे किये रहेंगे गुरू आगे कहते हैं कि मांसिक रूप से मजबूत बनने का तीसरा नियम है बहुत ज़्यादा किसी से उम्मीद मत रखना गुरू ने कहा कि तुम सब अपनी मर्जी से जन्म लिये हो अपनी मर्जी से ही गर्व का चुनाव किये हो लेकिन इंसान जन्म लेने के बाद वह यह सब भूल जाता है कि उसे क्या करना था वह किसलिए जन्म लिया था और जन्म लेने के बाद वह तमाम तरह की वासनाओं से गर्शित हो जाता है इस संसार की मुहमाया में वह बहुत ज़्यादा पढ़ जाता है वह खुद को जान ही नहीं पाता वह खुद को भूल जाता है और यही वज़ा रहती है कि वह तरह तरह के लोगों से अपनी बहुत ज़्यादा उमीदे लगा बैठता है उम्मीदे दुख का कारण बनती है जिस भी व्यक्ति वस्तु से आपकी उम्मीदे ज़्यादा बढ़ जाएंगी आने वाले समय में सबसे ज़्यादा दुख आपको उसी से मिलने वाला है क्योंकि उम्मीद जहां पर होती है दुख भी वहीं पर होता है क्योंकि आप किसी से बहुत ज़्यादा उम्मीद लगा लिए और वह व्यक्ति आपकी उम्मीदों पर ख़रा नहीं उत्रा तो सबसे ज़्यादा दुख आपको उसी से होने वाला है क्योंकि जब उम्मीद तूटती है तो दुख बहुत ज़्यादा होता है इसलिए इस संसारिक इस भोतिक जीवन में बहुत ज़्यादा उम्मीद और बहुत ज़्यादा मो किसी भी व्यक्त से मत करना एक सिस उठ खड़ा होता है और कहता है कि गुरुर हम बिना उम्मीद से बिना आसा से कैसे जी सकते हैं हम सब के मन में रहता है कि मुझे यह चीज करनी है मुझे वह चीज करनी है मुझे जीवन में उचाईयों को हासिल करना है बिना उम्मीद के तो हम लोग जीवन में आगे बढ़ी नहीं सकते गुरु ने कहा कि कुछ वाने की लालसा कुछ बड़ा बनने की लालसा हमेशा खड़ा रहेगा या आप जो सोचें वह सामने वाला इंसान आपके लिए वैसा करे तो यह सबी चीजें बहुत ज़्यादा उमीद और मोह को बढ़ावा देती हैं बहुत ज़्यादा उमीद किसी से मत रखना खुद से उमीद रखोगे तो दुख बहुत ज़्यादा नहीं होगा लेकिन अगर दूसरों से उमीद रखोगे और वह उमीद पूरी नहीं हुई तो दुख बहुत ज़्यादा होगा कई बार होता है कि माता पिता जो अपने जीवन में हासल नहीं कर पाए वह चाहते हैं कि वह चीज उनके बच्चे हासल करें वह सारा भार अपने के माता पिता यही कह रहे हैं बहुत कम लोग होते हैं जो अपने बच्चों को आजाद रखते हैं मेरी सबी से गुजारिस है कि अपनी उमीदों का पहाड अपने बच्चों पर ना थोपें गुरू कहते हैं कि मांसिक रूप से मजबूत होने का चोथा नियम है कि पहली बा वो अस्फलता की तरफ जरूर ले जाएगा क्योंकि डर तुम्हारे आतमबल को तुम्हारे आतमविस्वास को डगमगा देगा कमजूर कर देगा और तुम्हारा आतमबल तुम्हारा आतमविस्वास कमजूर हो जाएगा तो तुम निश्चित ही अपने लक्ष को पाने में असमर्थ महसूस करोगे और यही असमर्थता तुम्हें अस्फलता की तरफ ले जाएगी इसलिए जिवन में जब तुम अपने लक्ष की प्राप्ति के लिए आगे बढ़ो तो मन में किसी भी चीज की संका मत रखो कि मैं फेल हो जाओंगा, अगर यह नहीं हुआ तो यह हो जाएगा यह सब बातें अपने दिमाघ में मत लाओ क्योंकि यह सबी बातें आपको डर की तरफ ले जाएँगी और जब डर बढ़ेगा तो तमाम संका आपके दिमाग में पैदा होगी आपको घपराट भी हो सकती है आपको नीद नहीं आएगी रात को बेचैन मन होने लगेगा क्योंकि आपका डर आपको अस्फलता की तरफ ले जा रहा है और जब अस्फलता का विचार आपके दिमाग में आएगा तो आप और जदा डरने लगोगे इसलिए जीवन में जब आप लक्ष की प्राप्त के लिए आगे बढ़ जाओ तो मन में कोई संका मत रखो सिर्फ और सिर्फ अपने काम करने पर ध्यान दो जब तुम काम करने पर ध्यान दोगे तो तुम कभी डरोगे नहीं क्योंकि तुम अपने लक्ष की प्राप्त के लिए काम कर रहे हो उसके लिए जुट गए हो तो तुम्हारा डर खत्म हो जाएगा और जब दर खत्म हो जाएगा तो तुम जरूर शफल हो जाओगे गुरू आगे कहते हैं कि पांचमा नियम है मांसिक रूप से मजबूत बनने का वहिया है कि जिंदगे में कभी भी खुद को कोसो नहीं गुरू कैते हैं कि जो इंसान जितना ज़्यादा संगर्श करता है वह उतना ही मजबूत बनता चला जाता है जितना ज़्यादा तुम मजबूत बनोगे उतना ही ज़्यादा तुम काबिल होते चले जाओगे इसलिए अगर तुम किसी भी चीज में अस्फल भी हो जाते हो या कोई चीज तुम्हारे इच्छा के अंसार नहीं हुई या तुमने कुछ ऐसा कार किया जैसा नहीं करना चाहिए था और इन सब बातों को ले करके अगर तुम पस्ता रहे हो खुद को कोश रहे हो तो या तुम्हें मांसिक रूप से कमजोर करता चला जाएगा क्योंकि खुद को कोशना बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है या आपके दिमाग की च्छमता को कम कर देगा आपकी सोचने सबजने की सक्ति को कम कर देगा आपके आतमबल आपके आतमविस्वास को कम कर देगा इसलिए जीवन में कभी भी किसी भी कार के लिए खुद को कोशना नहीं क्योंकि अगर वह कार तुम से नहीं हुआ है या जो तुम सोच रहे हो वह जिन्दगी में नहीं कर पाए तो इसका मतलब यह नहीं है कि तुम अस्फल ही हो गए अगर मैं यह कहूँ कि यह सामने वाला आम का पेड़ है इस पर सबसे पहले कौन सा जानवर चड़ेगा हाथी चड़ेगा, बंदर चड़ेगा या फिर गिलहरी और या फिर सेर तो सबी सिस्ड़ू ने कहा कि गुरू आ, इस पर तो गिलहरी और बंदर सबसे पहले चड़ जाएंगे गुरू कहते हैं कि तो अगर यह हाथी सोचे कि मैं इस पेड़ पर नहीं चड़ पाया अगर वा खुद को कोशने लगे, तो क्या या सही है? सिस्वों ने का कि गुरूर्य यह तो गलत बात है क्योंकि हाथी तो कभी भी पेड़ पर चढ़ी नहीं सकता हाथी तो पेड़ पर चढ़ने के लिए बना ही नहीं है गुरू कहते हैं कि ठीक इसी प्रकार हर एक विक्तिका काम करने की कला का दिमाग का अलग-अलग महत तो होता है कोई किसी कारे में माहिर होता है तो कोई किसी कारे में बस हमें इसी को समझने की जरूत होती है जरूरी नहीं कि दुनिया के लोग जैसे कर रहे हैं तुम भी वैसा करो तुम अपनी प्रतिभा के हिसाब से कारे को करो अगर तुम अपनी प्रतिबा के हिसाब से कारे को करोगे तो तुम इसमें जरूर सफलोगे गुरू आगे कहते हैं कि मांसिक रोप से मजबूत बनने का छठा नियम है अपनी उर्जा को विर्थ में बरबाद मत करो गुरू कहते हैं कि तुम सब की अंदर अभी बहुत उर्जा है कभी भी अपनी उर्जा को गलत कारों में गलत लोगों पर बरबाद मत करना क्योंकि अगर तुम अपनी उर्जा को बरबाद करोगे तो वह तुमें बरबादी के तरफ ले जाएगी इसलिए अपनी उर्जा को अपने लक्ष में लगाओ क्योंकि अभी तुम सब के पास बहुत ज़्यदा उर्जा है अगर तुम सब पूरी उर्जा के साथ अपने लक्ष पर जुड़ जाओगे तो तुम जरूर सपलो जाओगे लेकिन अगर तुम उर्जा को गलत जगह पर लगा रहे हो तो तुम्हारी उर्जा बिखरने लगेगी और जब उर्जा बिखरने लगेगी तो तुम कभी भी अपने लक्ष को प्राप्त नहीं कर पाओगे गुरू आगे कहते हैं कि मांसिक रुप से मजबूत बनने का शात्मानियम है शुनो सबकी लेकिन करो अपने मन की गुरू कहते हैं कि सिस्वों पहले ध्यान से तुम यह पता करो कि तुम्हारे अंदर कितनी छमता है अगर तुम सबको अपनी छमता के बारे में पता है तो तुम अपनी छमता के हिसाब से कार को करो भले लाखों लोग तुम से या बोलें कि तुम इस कार को नहीं कर सकते हो उस कार को नहीं कर सकते हो तो तुम कभी भी उन पर भरोसा नहीं करना या उनके हिसाब से मत चलना क्योंकि सरीर तुम्हारा अपना है तुम्हें खुद के बारे में सबसे ज़्यादा तुम ही जान पाओगे कोई दूसरा तुम्हारे बारे में तुमसे ज़्यादा नहीं जान पाएगा तुम सबको अपने अपने बारे में पता होगा अपनी अपनी छमता के बारे में पता होगा कि तुम इस कार को या किसी भी कार को कैसे कर सकते हो कोई किसी कार को बहुत जल्दी कर सकता है तो कोई थोड़ा समय लगा सकता है यह सब बाते तुम सब को खुद के बारे में सबसे जाता तुम ही को ही पता होंगी, इसलिए तुम्हारे अंदर जो छमता है, अपनी छमता के हिसाब से ही अपने कार का चुनाव करो, और जब तुम अपनी छमता के हिसाब से कार को करोगे, खुद के अंदर की आवाज को सुनोगे, तो तुम जीवन में जरूर आगे जाओगे, कई बार होता है कि लोग खुद की छमता को पहचानते ही नहीं, जैसा दूसरे लोग कह रहे हैं, वो वैसा ही करने लगते हैं, और अपनी जिंदिगे का धेर सारा समय यूही बरबाद कर देते हैं, उनसे ऐसा काम करने को कहा गया था, तो अभी वैसा ही काम करने में जुट गए, बिना सोजे अरजित नहीं कर पाएगा, यह सरीर तुम्हारा है, यह दिमाग तुम्हारा है, सुचने समझने की सक्ती भी तुम्हे ही तै करनी है, तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम्हारा सरीर कितना मजबूत है, कितना ताकतवर है, और इसमें कितनी शमता है, और अगर शमता नहीं है तो अपने सरीर की छमता को बढ़ाने की कोशिश करिए और खुद के अंदर की खुद की भावनाओं को सुनने का प्रयास करिए और अपनी छमता के हिसाब से आगे बढ़िए गुरू आगे कहते कि मांसिक रूप से मजबूत बनने का आठवा नियम है बोलना कम करो और अपनी कार पर ध्यान दो गुरू आगे कहते कि जो इंसान बहुत ज़्यादा बोलता है वो अपनी उर्जा को यूही बरबाद करता रहता है क्योंकि जो बोलता ज़्यादा है वो सोचता कम है क्योंकि उसने अपनी सारी की सारी उर्जा बोलने में खपद कर दी तो वह सोचेगा क्या उसे सोचने का समय ही नहीं मिल पाया लेकिन जो इंसान कम बोलता है उसे सोचने का समय ज़्यादा मिल जाता है और जब तुम किसी बात पर या किसी तथ पर ज़्यादा विचार करोगे तो जाहिर सी बात है कि तुम्हारे दिमाग में तमाम विचार आएंगे और वह विचार ही तुम्हें सफलता की तरफ ले जाएंगे गुरु कहतेंगी सिस्चों अगर मैं तुम से कुछ सवाल पूछता हूँ तो सबसे पहले तुम सोचते हो तुरंत बोल तो नहीं देते लेकिन अगर कोई यहां बैठा है और वो अपने साथी से बात कर रहा है अपने दूसरे गुरु भाईयों से बात कर रहा है तो वह कभी हमारी बात पर ध्यान नहीं दे पाएगा और जो हम प्रस ने पूछेंगे तो उसका गलत जवाब वह दे देगा क्योंकि वह बोलने में अपनी उर्चा ब्यर्थ कर रहा है वह हमारी तरफ तो ध्यान दिया ही नहीं लेकिन जो सिस्से सांत है हमारी बात को ध्यान से सुन रहा है तो वह सोच विचार कर के तरक पूर्ड तरीके से उत्तर देगा और उसके उत्तर भी सही होंगे इसलिए सिस्सों कम बोलने का अभ्यास करो जब तुम कम बोलने का भ्यास करोगे तो तुम किसी भी बात पर किसी भी तत्थ पर ज़्यादा भी चार कर पाओगे तो जाहिर सी बात है कि समस्या का समधान जरूर निकल कर आएगा और कम बोलने से तुम्हारी उर्जा की भी उस उर्जा को सोचने में लगाओ गुरू कहते हैं कि सिस्यों यह थे मांसिक रूप से मजबूत बनने के आठ नियम अगर तुम सब यकीन के साथ इन आठ नियमों का पालन अपनी जिंदगी में करते हो तो तुम मांसिक रूप से अवसे मजबूत बनोगे फिर कोई परिशान करते हैं कि मांसिक रूप से मजबूत बनने के याठ नियम उनकी जिंदगी में कितने हिदकारी साबित होने वाले हैं वह सभी गुरू को पड़ाम करते हैं और उस दिन की सिच्छा भी पूरी हो जाती है सभी लोग अपने अपने आश्र में चले जाते हैं तो दोस्तों मु